Hello friends, Competition Community के वीकली current affairs programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एनवायरनमेंट से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण current affairs को, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी यूजफुल है। पिछले वीक में हम 15 मई तक के current affairs को कवर किए थे। इसके आगे 16 से 22 मई तक के current affairs को हम कवर करेंगे और हमेशा की तरह हमारा अप्रोच होता है, हम आपको current affairs यानी डायनेमिक पार्ट के साथ साथ इसके स्टैटिक पार्ट को भी समझा पाएं ताकि एग्जाम में आप बेहतर स्कोर कर सकें। दूसरी महत्वपूर्ण पार्ट ये होती है कि हमारा जो एरिया ऑफ टारगेट होता है, तीन महत्वपूर्ण एरिया को हम टारगेट करते हैं। The first one that is environment, second science और third part that is a technology section. ये तीनों सेक्शन के महत्वपूर्ण current affairs को एवरी वीक हम आपके लिए लेकर आते हैं। So let we start today session of this current affairs, जिसमें कि पहला और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट देख रहे हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, international biodiversity day. Every year हम इसे 22 मई को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये बायोडाइवर्सिटी क्या है, बायोडाइवर्सिटी वो क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, कौन से महत्वपूर्ण कंसेप्ट छुपे हुए हैं और आपके सिविल सर्विस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है। आइए हम इसे समझते हैं। तो स्क्रीन पे देख रहे हैं international day of biodiversity, every year हम इसे क्या करते हैं, 22 मई को मनाते हैं। तो 22 मई को जो इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी मनाया जाता है, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें समझिए। पहला पार्ट ये है कि बायो वर्ड क्या होता है, बायोडाइवर्सिटी क्या है समझिए। बायो वर्ड जो है तीन चीजों से मिलकर बना होता है। इस पृथ्वी में जितने भी एनिमल्स हैं, एक छोटे सूक्ष्म जीव से लेकर एक बड़े विशाल हाथी नीली व्हेल से लेकर हर चीजों को आप शामिल करिए, तो पृथ्वी पर जितने भी एनिमल्स हैं सभी को कंसीडर करिए। उसके बाद जितने भी प्लांट है सभी को कंसीडर करिए और जितने भी माइक्रोबियल्स हैं, सूक्ष्म जीव जिसे आप देख नहीं सकते उसे भी शामिल करिए। उन सब की डाइवर्सिटी जो विविधता है उसको संरक्षित करने की बात कही जाती है इस बायोडाइवर्सिटी डे में। बेसिकली इसका मतलब ये होता है कि यही एनिमल्स, यही प्लांट, यही सूक्ष्म जीव क्या बनाते हैं, इकोसिस्टम बनाते हैं, ठीक है, पारिस्थितिक तंत्र बनाते हैं। यदि इकोसिस्टम बैलेंस है, सुरक्षित है, संरक्षित है, तब आप और हम जीवित हैं। अदरवाइज क्या होता है कि इकोसिस्टम का लॉस होने पर बहुत सारे ऐसे नुकसान देखने को मिलते हैं। फूड चेन टूट जाता है, फूड चेन टूट जाता है तो इकोसिस्टम अनबैलेंस हो जाता है। तो आइए समझते हैं जिसमें कि इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे माने क्या कहा गया है। लोगों को जैव विविधता के प्रति जागरूक करना इसका जो है उद्देश्य है। इसका जो थीम है, सभी जीवों के साझे भविष्य का निर्माण, building a shared future for all life. All life का मतलब समझ में आ गया, ये पूरे पृथ्वी में जितने भी लाइफ हैं।
तो एवरी ईयर हम इसे क्या मनाते हैं, 22 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। और हैरत वाली बात है ये 2001 से सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन आपको इसके पीछे का कंसेप्ट समझना होगा कि यहाँ पे देखेंगे 1992 में ब्राजील के रियो डी जेनेरो में पहली बार क्या हुआ, अर्थ समिट का जो है आयोजन किया गया था। ठीक है, अर्थ समिट पृथ्वी सम्मेलन हुआ था और वहीं पे ये कंसेप्ट आया था कि हम इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाएंगे। और उसके नेक्स्ट ईयर यानी उन्नीस सौ तिरानवे से हम देखते हैं 29 दिसंबर को क्या है, पहली बार हम बायोडाइवर्सिटी डे मनाए। और उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर वर्ष 2000 तक हम क्या है 29 दिसंबर को ही इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी मनाते थे। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाते थे। उसके बाद वर्ष 2001 से हमने क्या किया, वो डेट को बदलकर 22 मई कर दिया और 22 मई को ही हम अब बायोडाइवर्सिटी डे मनाते हैं। चाहे राज्य सरकार की बात करें या केंद्र सरकार की बात करें या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बात करें, ये एक ऐसा डे है जहां पे मनाया जाता है। चाहे राज्य जैव विविधता बोर्ड हो, ठीक है, नेशनल जैव विविधता बोर्ड है जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है, वैसे इंटरनेशनल लेवल पे जैव विविधता का पार्ट हो, वो सभी चीजें जो है इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो ये डेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये थीम भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे स्टार कर लीजिए, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इस वर्ष डेफिनेटली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट है। ठीक, तो ये बातें आप सभी को समझ में आ गई। तो आइए हम समझते हैं कि इस पृथ्वी में यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन को लेकर किस प्रकार प्लानिंग की गई, और ये टॉपिक आपके प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुछ इसका स्टैटिक पार्ट हम समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था अबाउट अर्थ समिट, तीन महत्वपूर्ण अर्थ सम्मेलन हुआ था पृथ्वी पर, यानी कि इस, लाइक अभी देखते हैं तो तीन महत्वपूर्ण जो है यहाँ पे देखते हैं क्या है, पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, अर्थ समिट हुआ था। तो ये पृथ्वी सम्मेलन वन यानी अर्थ समिट फर्स्ट में कुछ महत्वपूर्ण जो दस्तावेज रिलीज किए गए थे, ठीक है, यहाँ फर्स्ट की बात कर रहे हैं जो कौन सी ईयर में हुआ था, ये हुआ था 1992 में, उन्नीस सौ बयानवे में। तो छह महत्वपूर्ण दस्तावेज रिलीज किए गए थे। देखिए कंसेप्ट समझिए, यहाँ पे आपका प्रीलिम्स में भी काम आएगा, मेंस में भी काम आएगा। पहला कंसेप्ट यहाँ पे ये है कि जो दस्तावेज रिलीज किए गए थे, important documents were release during earth summit first in 1992। तो यहां पे पहला था that is a Rio declaration, Rio घोषणा पत्र। ये सभी आपको पता होगा, पिछली क्लास में हमने इसे डिस्कस किया था हल्का सा, ठीक है, रियो घोषणा पत्र। दूसरा है वन सिद्धांत, फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स, ठीक है, वन सिद्धांत। और तीसरा पार्ट होता है that is about a सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास, ठीक है, सतत विकास को लेकर था, ठीक है। और तीसरा पार्ट है that is, ये बातें याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये। तीसरा पार्ट, चौथा जो है डॉक्यूमेंट है कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता पर पार्ट था। उसके बाद U N F triple C बताया था, United Nation Framework Convention on Climate Change, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का कन्वेंशन, ठीक है। उसके बाद लास्ट पार्ट होता है, मैंने बताया था U N C C D, ठीक है, United Nation Convention to Combat a Desertification, है ना, प-, जो है अंतर यूनाइटेड नेशन का मरुस्थलीकरण के विरुद्ध सम्मेलन। तो ये जो है आप देखते हैं कि छह महत्वपूर्ण दस्तावेज रिलीज किए गए थे और यही छह महत्वपूर्ण दस्तावेज में एक दस्तावेज था कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता पर अभिसमय या जैव विविधता पर सम्मेलन। तो ये पार्ट समझिए, ये जो देख रहे हैं सीबीडी, तीन सिस्टर कन्वेंशन की उत्पत्ति हुई थी छह घोषणा पत्र में। हम पढ़ते हैं ना कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 का यहाँ हुआ, 24 का यहाँ हुआ, है ना। तो हम क्या पढ़ते हैं, ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी क्या है, देशों का समूह, एवरी ईयर जो मीटिंग होती है, कौन सी मीटिंग होती है, इसी कन्वेंशन की मीटिंग होती है, वो तीन सिस्टर कन्वेंशन की मीटिंग होती है। एवरी ईयर हम जलवायु परिवर्तन पर सम्मेलन पढ़ते हैं तो यही मीटिंग होती है, this one. वैसे जैव विविधता पर सम्मेलन होता है, वैसे ही हम देखते हैं मरुस्थलीकरण पर सम्मेलन होता है, जो हमने प्रीवियस क्लास में ही डिस्कस किया हुआ है। नाउ यहाँ पे ये समझने का प्रयास करिए, अगर ये फादर है तो इसके तीन चाइल्ड हैं, ठीक है, अगर ये पिता है तो उसके तीन संतानें हैं, मतलब उससे तीन और कन्वेंशन निकलते हैं। कौन कौन से, सीबीडी कन्वेंशन टू बायोडाइवर्सिटी, है ना। यहाँ पे देखिए जैव विविधता पर जो कन्वेंशन होता है, आपने नाम सुना है नागोया प्रोटोकॉल, नागोया प्रोटोकॉल के बारे में सुना होगा, आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। दूसरा पार्ट आपने कार्टाजेना प्रोटोकॉल सुना होगा, कार्टाजेना प्रोटोकॉल। और वैसे ही देखते हैं आपने आइची लक्ष्य का नाम सुना है, आइची लक्ष्य, आइची एक जो है जगह का नाम है जापान का, ठीक है, आइची। तो ये तीनों चीजें जो हैं आपकी जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित है। अब यहाँ पे एग्जाम में क्या-क्या चीजें पूछा जाता है देखिए, कार्टाजेना का प्रोटोकॉल का संबंध किससे है, तो ये बायोसेफ्टी से रिलेटेड है। वैसे नागोया प्रोटोकॉल का संबंध किससे है, तो जेनेटिक रिसोर्स के अब लाइक प्रॉपर यूज से संबंधित है, अनुवांशिक स्रोतों के सही प्रयोग से संबंधित है। उसका मिसयूज आप समझते हैं, कोविड जैसी नई नई प्रकार की बीमारियां अगर वो मिसयूज का पार्ट होता तो डेफिनेटली नागोया प्रोटोकॉल का वायलेशन होता, ठीक है। जैसे कि हम बात करते हैं कि चाइनीज लैब में ही वो बना होगा, लाइक उसके बाद जो है वो एक बायो वेपन था, समथिंग लाइक that. तो ये क्या है, जेनेटिक रिसोर्स का सही उपयोग से संबंधित यह प्रोटोकॉल है। वैसे ही देखते हैं कि आइची लक्ष्य, आइची लक्ष्य ये है कि 20 बड़े लक्ष्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित किए गए हैं जैव विविधता को संरक्षण करने के लिए।
जिसको टारगेट करते हुए भारत ने क्या किए हैं, नौ जो है बारह जो है टारगेट बनाए हैं। बारह एनबीटी कहते हैं इसे, क्या कहते हैं, नेशनल बायोडाइवर्सिटी टारगेट, राष्ट्रीय जैव विविधता लक्ष्य बारह। तो बारह में जो है देखते हैं आठ जो है भारत ने अचीव किया हुआ है, मतलब सेटिस्फैक्ट्री है, दो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है और दो जो है लाइक अबाउट टू कंप्लीटेड है। तो आपको जो है कहा जाए तो भारत में एनबीटी का जो अगर अप्रोच देखा जाए तो मतलब ये कहा जाए जैव विविधता के बारह लक्ष्यों को पाने में एक अच्छा प्रदर्शन है, सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस है। बाकी जो है और आठ लक्ष्य हमको फ्यूचर में वो लॉन्ग टर्म गोल्स हैं जिसको हमको अचीव करना है। ये बात आपको समझ में आ गई। अब दूसरी बात यहाँ पे समझिए, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, ये एक्सप्लेन का जो है ओरिजिन कहाँ हुआ है, पृथ्वी सम्मेलन वन से हुआ है। पृथ्वी सम्मेलन वन से हुआ जिसमें कि छह डॉक्यूमेंट पढ़े, छह डॉक्यूमेंट में तीन सिस्टर कन्वेंशन देखते हैं और हमने आज सिर्फ बायोडाइवर्सिटी को पढ़ा है। और बायोडाइवर्सिटी का जो है यहाँ पे तीन ब्रांचेस निकलते हैं, नागोया, कार्टाजेना और आइची लक्ष्य, और यही एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे वैसे इनके भी ब्रांचेस निकलते हैं, जैसे यूएनएफसीसी का आपने नाम सुना होगा, क्योटो प्रोटोकॉल। तो क्योटो प्रोटोकॉल किसका जो है अब लाइक कहाँ से निकला हुआ है, ये जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, ग्रीन हाउस गैस से रिलेटेड है, तो वो उसके ब्रांचेस यहाँ से निकलेंगे। अगर इसके ब्रांचेस में कहूँ तो इसके दो ब्रांच निकल जाएगा, यूएनएफसीसी के दो ब्रांच निकल जाएगा। पहला आ जाएगा क्या है, क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल आ जाएगा, और दूसरा आ जाएगा कोपेनहेगन एकॉर्ड आ जाएगा, कोपेनहेगन समझौता, जो बहुत मायनों में सफल नहीं रहा था। इसके बाद हम क्योटो प्रोटोकॉल के जो टारगेट बने थे उसको अचीव करने के लिए हमने क्या किया, आगे प्रोसीड किया अपने कार्यों को। Then after हम देखते हैं कि अभी वर्तमान में इसी का ही एक्सपांशन क्या चल रहा है, इसी का ही विस्तार क्या है, पेरिस एग्रीमेंट, ठीक है। पेरिस एग्रीमेंट समझते हैं, ठीक है। पेरिस जलवायु परिवर्तन सम्मेलन दो हज़ार पंद्रह में हुआ था, वो किसका पार्ट है, किसका बच्चा है, ये यूएनएफसीसी का बच्चा है, मतलब यहीं से ही वो स्टार्ट होके वहां पे आगे चल रहा है, ठीक है। ये बात है सभी को समझ में आ गई। तो यही पार्ट को मैंने यहाँ पे चार्ट फॉर्मेट में आपको बताने का प्रयास किया है। देखिए ये पार्ट है, देखिए बायोडाइवर्सिटी, सीबीडी मतलब convention of biodiversity, Aichi targets, Cartagena protocol of bio biosafety, फिर Nagoya protocol on genetic resources, और उसके बाद देखते हैं क्लाइमेट चेंज। तो क्लाइमेट चेंज जो है यहाँ पे देखते हैं क्या है, यूएनएफसीसी से निकला हुआ क्योटो प्रोटोकॉल, फिर कोपेनहेगन समझौता, और वैसे ही देखते हैं सस्टेनेबल रिलेटेड डेवलपमेंट यानी सतत विकास से संबंधित है, जिसका मतलब है उसको जो है टारगेट कर रहा था, जो रिजल्ट बना था उसको टारगेट करते हुए सस्टेनेबल डेवलपमेंट मतलब सतत विकास, विकास का ऐसा स्वरूप जिसमें कि विकास भी होता रहे और पर्यावरण डिग्रेडेशन ना हो, यानी कि पर्यावरणीय क्षति ना हो और विकास भी चलता रहे। तो ऐसा विकास के स्वरूप को हम कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास।
तो एजेंडा 21 देखते हैं, फिर रियो प्लस 20 की बात करते हैं। रियो प्लस 20 की बात समझते हैं आप। देखो यहाँ पे कुछ बातों को समझना होगा जो आपके, आ, static part point of view से इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी बताया था रियो सम्मेलन कब हुआ था, रियो फर्स्ट की बात करें तो कब हुआ था, 1992। तो यहाँ पे रियो 1992 है, फिर 10 जोड़ दीजिए, ठीक है। रियो सॉरी यहाँ पे क्या है, अर्थ समिट, ये रियो फर्स्ट था, ये अर्थ समिट फर्स्ट था कहना चाहिए। ई वन मैंने लिख दिया अर्थ समिट फर्स्ट, फिर ई टू लिख दिया मैंने अर्थ समिट 2। तो अर्थ समिट 2 कहाँ पे हुआ था, वो हुआ था आपके जोहान्सबर्ग में हुआ था, जोहान्सबर्ग में हुआ था। तो जोहान्सबर्ग में हुआ था, ये पार्ट मैंने प्रीवियस क्लास में बताया भी था। ये इससे 10 जोड़ दो तो वर्ष 2002 आ जाता है, ठीक। तो यहाँ रियो के बाद 10 जोड़ो तो रियो प्लस 10 कहते हैं। अब रियो प्लस 20 कहा जाए तो ई थ्री हो जाएगा, अर्थ समिट थर्ड, थर्ड हो जाएगा। और ये फिर से कहाँ हुआ था, रियो डी जेनेरो में हुआ था। और ये कौन, कौन से वर्ष में होगा, उससे ठीक जो है 20 जोड़ दे तो 2012 में हो जाएगा। तो रियो प्लस 20 का मतलब ये समझ पा रहे हैं, अर्थ समिट 3, ठीक है, पृथ्वी सम्मेलन 3। तो वहां पे भी फिर सतत विकास को लेकर बात की गई। और वर्तमान में अगर देखते हैं हम, हम क्या है, 17 ऐसे सतत विकास लक्ष्यों को पाने के लिए हम प्रयासरत हैं, कुछ जिसे हमको 2030 तक पाना है। तो ये है वो स्टैटिक पार्ट जो आपके प्रीलिम्स में कई बार पूछा गया है, राष्ट्रीय स्तर पर पूछा गया है, राज्य स्तर पर भी पूछा गया है और हमेशा पूछा जाएगा, क्योंकि ये एक फ्रेमवर्क कन्वेंशन है, शुरुआती दौर का जो है कन्वेंशन है और उसी से सभी सभी ब्रांचेस निकले हैं, ठीक है। ये पिछले, पिछले क्लास में जो डिस्कस किया था 6 डॉक्यूमेंट्स, उसी के बारे में बताया गया है। तो ये बातें आप सभी को समझ में आ गई। तो अब हम चलते हैं आगे, जिसमें कि दूसरा महत्वपूर्ण पार्ट आज देखते हैं, रामगढ़ टाइगर रिजर्व, भारत का फिफ्टी सेकेंड टाइगर रिजर्व। ये तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आज फिर क्यों डिस्कस कर रहे हैं समझिए, क्योंकि एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा फाइनली वो अधि-, अधिसूचना जारी कर दी गई है, जो इसमें हम देखते हैं फिफ्टी सेकेंड जो है टाइगर रिजर्व जो है भारत का, ये डिक्लेयर किया जा चुका है ऑफिशियली। अंतिम जो अधिसूचना थी वो 53 नंबर का जो है वो कहाँ है, छत्तीसगढ़ से रिलेटेड है, मध्य प्रदेश से रिलेटेड है, जिसमें कि गुरु घासीदास, ठीक है, गुरु घासीदास जो है national park, Sanjay Gandhi national park और वहां पे देखते हैं तमोर पिंगला जो है अभ्यारण्य, वो तीनों को मिलाकर हम कहें, क्योंकि आधा जो है संजय गांधी वाला पार्ट जो है मध्य प्रदेश में आता है, आधा जो है यहाँ पे छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास आता है, तो वहां पे तीनों को इसलिए मैंने कह, कह रहा हूँ, तो तीनों को मिला के हम देखते हैं फिफ्टी थर्ड नंबर का आएगा, लेकिन वो फाइनल अधिसूचना जारी नहीं हुई है दोस्तों, याद रखना। उसमें जो है स्टार्टिंग पार्ट में जो एनटीसीए होता है, ठीक है, नेशनल टाइगर जो है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, ठीक है, तो यहाँ पे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा वहां पे देखना कि फाइनल अधिसूचना अभी गुरु घासीदास का जारी नहीं हुआ है, तो फिर भी हम यहाँ पे आने वाले समय में तो होना ही है। तो अगर एज ऑफ now अगर कहा जाए, भले हम 52 पढ़ते हैं लेकिन 52 प्लस 1 किया करें आप, क्योंकि 53 होना ही है। देश में यह तिरपन जो है ऐसे टाइगर रिजर्व जो है होंगे, ठीक है। अभी फाइनल तक जो है आपके 52 तक पहुंच चुका है, ठीक। अब यहाँ पे कुछ बातों को समझिए, ये रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये याद रखें ये टाइगर के लिए बड़ा फेमस है। इसी के आगे हम देखते हैं रणथंभौर जो है टाइगर रिजर्व है, राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व है। और दूसरी बात याद रखें, जो रणथंभौर कोटा वाला जो एरिया है वहां पे टाइगर का मूवमेंट बहुत बढ़ा है। तो तीनों टाइगर जो पार्ट देखते हैं, रिजर्व देखते हैं, जिसमें कि रणथंभौर है, कोटा वाला क्षेत्र है और वहां पे रामगढ़ विषधारी है, वहां पे टाइगर का मूवमेंट काफी ज्यादा बढ़ा। इसलिए उनके जो है लाइक उनका जो लाइक प्रपोजल था राज्य सरकार का, उसको जो है मान लिया गया। और फाइनली देखते हैं कि एनटीसीए के द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा 38, ये चीजें अगर आप स्पेसिफिक एग्जाम दे रहे हैं तो ये याद रखना 1972 की धारा 38, ठीक है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके तहत रामगढ़ विषधारी को हम देखते हैं कि फाइनली 52 नंबर का टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया जा चुका है। पहले इसे 5 जुलाई 2021 को जो है लाइक नामित किया गया था, स्वीकृति प्रदान की गई थी, लेकिन ये सैद्धांतिक रूप से था, अभी जो है फाइनल है। क्लियर हो गया आप सभी को। ये एरिया बहुत फेमस है। इसके अलावा देखते हैं टाइगर का जो फूड चेन होता है, जिसमें कि हम देखते हैं कि बहुत सारे और जैसे होते हैं, जैसे कि यहाँ पे लोमड़ी देख रहे हैं, चिंकारा देख रहे हैं, नील गाय देख रहे हैं, और बहुत सारे जो जंगली सियार हैं, भालू वगैरह हैं, ये सब क्या हैं, इसके जो है इन क्षेत्रों में बहुतायत रूप से पाए जाते हैं। That's it, इतना ही आप याद रखें। अब जो है अगर हम बात कर रहे हैं कि 52 नंबर का, तो 52 नंबर के अलावा यहाँ पे टाइगर रिजर्व की लिस्ट में कुछ महत्वपूर्ण बातें हमको समझनी भी है, तो यहाँ पे उनको समझें। पहले 53 नंबर का समझ जाते हैं। तो 53 नंबर का टाइगर रिजर्व देखते हैं, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान क्योंकि वो मध्य प्रदेश क्षेत्र में है, और मध्य छत्तीसगढ़ के तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य को संयुक्त क्षेत्र को हमको यहाँ पे टाइगर रिजर्व का यहाँ पे जो है उसे डिक्लेयर किया जाना शेष है, ठीक है। जिसमें कि शुरुआती दौर पर जो कमेटी आई थी वो जो है स्वीकृति प्रदान किया, शुरुआती कदम पर, अंतिम नहीं हुआ है। अब यहाँ पे देखिए ये एरिया से रिलेटेड कुछ बातें देखो, आपको एक नाम सुने होंगे कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश का, वैसे ही कान्हा नेशनल पार्क आप सुने होंगे मध्य प्रदेश का। वैसे यहाँ पे देखो संजय गांधी आ गया, मतलब वहां पे मैंने एक वर्ड लेता हूँ, गुरु घासीदास सीधा ले लेता हूँ, तो गुरु घासीदास वाला जो पार्ट आ जाता है।
ठीक है। और उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे तमोर पिंगला आ गया, तो मैं तमोर टीपी लिख देता हूँ। उसके बाद देखता हूँ एक और पार्ट आता है जो पलामू क्षेत्र है। पलामू कहाँ पे है? आपके राजस्थान, सॉरी झारखंड पे। तो ये वो एरिया है जो चीता जो क्या है आखिरी बार भारत में 1947 में देखा गया था, 1947 में दिखा था। ये उसका क्या है, उसका लाइक माइग्रेशन एरिया था। चीता जो अब पूरी तरह से एक्सटिंक्ट हो गया है, विलुप्त हो गया है, इन क्षेत्रों में मिला करता था, क्योंकि ये सभी फॉरेस्ट जो है ऑलमोस्ट जुड़े हुए हैं, बीच बीच का पार्ट थोड़ा थोड़ा छोड़ दे तो, लेकिन ये मूवमेंट इस एरिया में हुआ करता था। जो मेन मूवमेंट होता था वो ये कान्हा गुरु घासीदास नेशनल पार्क, तमोर पिंगला होते हुए पलामू टाइगर रिजर्व की ओर, ठीक है। पलामू टाइगर रिजर्व जो है आपके झारखंड का है एकमात्र I think, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखें कि ये चीता जो है जो एक्सटिंक्ट हो गया इसी क्षेत्र में मिला करता था। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हमको समझना है कि टाइगर रिजर्व अगर भारत में कितने हैं, 53 हैं, तो कौन सा सबसे बड़ा है, कौन सा सबसे छोटा है, ठीक है, कौन सा सबसे ओल्डेस्ट है, उन सभी पार्ट को समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ बातों को, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो पहला देखिए, अगर ओल्डेस्ट की बात किया जाए तो ओल्डेस्ट की बात किया जाए तो मैं इसे इस प्रकार लिखता हूं ताकि आपको समझने में आसानी जाए। तो सबसे ओल्डेस्ट देखिए ये है आपका जिम कार्बेट। जिम कार्बेट जो है अगर आप यहाँ पे देखें सबसे ओल्डेस्ट है, ये कहाँ पे है, उत्तराखंड पे है, ठीक है। तो ओल्डेस्ट टाइगर रिजर्व जो है कौन सा है, जिम कार्बेट। आपको पता, अभी मैंने बताया कि 1972 के तहत जो है ये भी क्या रेगुलेट किए जाते हैं, लेकिन याद रखना ये काफी पहले ही इसकी जो है, अ, 1936 के आसपास जो है यहाँ पे, अ, कहना चाहिए नेशनल पार्क बन चुका था और उसके बाद बाद में इसे टाइगर रिजर्व के रूप में भी घोषित किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए कि Jim Corbett is the oldest. अब जो है लेटेस्ट कौन सी बात की जाए तो लेटेस्ट है आपका गुरु घासीदास, ठीक है। यहाँ पे बात करें संजय गांधी और वहां पे तमोर पिंगला वाला क्षेत्र, ठीक है। और उसके बाद लेटेस्ट के बाद उसके जस्ट पहले जो ऑफिशियली डिक्लेयर किया गया है वो रामगढ़ विषधारी है, वो जो कहाँ राजस्थान का है। अब जो है सबसे लार्जेस्ट की बात कर दिया जाए और सबसे छोटे स्मॉलेस्ट की बात की जाए तो सबसे लार्जेस्ट की बात करते हैं तो नागार्जुन सागर जो है श्रीशैलम, ठीक है, नागार्जुन सागर श्रीशैलम की बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए इस पार्ट को, तो ये जो है आपके आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में ये जो देख रहे हैं नागार्जुन सागर श्रीशैलम, ये जो है सबसे लार्जेस्ट है, ये सबसे लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व है। उसी प्रकार महाराष्ट्र का देखिए, महाराष्ट्र का जो है सबसे छोटा है ये है आपका बोर। तो बोर जो है, Bor tiger reserve is the smallest. तो चार महत्वपूर्ण बातें समझ में आ गई आपको। सबसे ओल्डेस्ट या सबसे फर्स्ट कहा जाए तो कौन सा है आपका जिम कार्बेट।
सबसे जो है लेटेस्ट कहा जाए तो कौन सा है आपका, अभी तो है उसका फाइनल अनाउंसमेंट तो नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आप उसे मान लेते हैं कि गुरु घासीदास वाला जो टाइगर रिजर्व होगा वो, ठीक है। थर्ड पार्ट की सबसे जो लार्जेस्ट है नागार्जुन सागर श्रीशैलम, और सबसे स्मॉलेस्ट कहा जाए तो बोर टाइगर रिजर्व जो है आपके महाराष्ट्र में, ठीक है। इतनी बातें आप याद रखें। बाकी अगर हम देखें कि अलग-अलग जो टाइगर रिजर्व आते हैं अलग-अलग राज्यों में, तो ये पार्ट भी इंपॉर्टेंट है। जैसे टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है, तो मध्य प्रदेश में टाइगर स्टेट, मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। भारत में कितने टाइगर हैं, अगर टाइगर सेंसस की बात करते हैं तो 2967, ठीक है, ये क्या है आपके आ, मतलब फाइनल टोटल इतने टाइगर्स हैं, ठीक। टाइगर्स क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्या है, एक अम्ब्रेला स्पीसीज है, टाइगर का कंजर्वेशन करते हैं तो बहुत सारी चीजें ऑटोमेटिकली प्रोटेक्ट हो जाती है, क्योंकि टाइगर के आसपास कोई भी नहीं भटकते, तो इसलिए हमको फ्लोरा और फौना का कंजर्वेशन देखने को मिलता है। ये बात है सभी को समझ में आ गई। Now come to the next part, the very very important again technology section से है गगनयान मिशन। तो गगनयान मिशन जो है भारत का एक बिगेस्ट जो है जो है आपका कार्यक्रम है, जिसमें हम देखते हैं दस हजार करोड़ जो है इस पे जो है का बजट है आपके गगनयान को लेकर। ये क्यों न्यूज में है, अभी देखिए पिछले वीक में क्यों न्यूज में रहा था, फिर इसके बारे में कुछ स्टैटिक पार्ट हम समझेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे ये है कि इसरो का जो गगनयान मिशन है उसमें क्या है, तीन ऐसे रॉकेट बूस्टर हैं लगने वाले हैं, क्योंकि हमको पता है कि जो बिना रॉकेट बूस्टर के हमको इस प्रकार के बड़े और हैवीएस्ट टाइप के सैटेलाइट को हम लॉन्च नहीं कर पाएंगे। तो ये बूस्टर क्या होता है, जैसे कि हमको बहुत सारे रॉकेट, रॉकेट में ईंधन की जरूरत पड़ती है, प्रोपेलेंट की जरूरत पड़ती है, प्रणोदक की जरूरत पड़ती है, तो उसमें क्या है अलग-अलग प्रकार के प्रोपेलेंट यूज करते हैं। इसमें आपको एक नाम सुना होगा आपने, क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। तो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का मतलब ये होता है कि हम क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी में हम देखते हैं कि हाइड्रोजन को यूज करते हैं और ऑक्सीजन को यूज करते हैं। हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में यूज करते हैं फ्यूल के तौर पे, और ऑक्सीजन को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में यूज करते हैं, ठीक है, जो बहुत ज्यादा पावर, बहुत ज्यादा थ्रस्ट जनरेट करता है। तो जब हमको क्या है, भारत का पहला मानव मिशन गगनयान को जब हमको लॉन्च करना है, वो काफी हैवी सैटेलाइट होगा, हैवी जो है प्रोजेक्ट है, दैट्स वाई वहां पे बूस्टर की जरूरत पड़ेगी। तो गगनयान से रिलेटेड आने वाले समय में हर वो छोटा पॉइंट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत का पहला मिशन है, ऐतिहासिक मिशन है। और दस हजार करोड़ कोई छोटी मोटी अमाउंट नहीं होती, इसे भारत सरकार ने अप्रूवल दिया हुआ है इतने बड़े प्रोजेक्ट और भारत का पहला प्रोजेक्ट, तो आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली आने वाले दो तीन सालों तक तो ये इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बातों को समझिए कि तीन महत्वपूर्ण बूस्टर लगेंगे। बूस्टर कहने का मतलब जो क्या है सैटेलाइट को लॉन्च करने में मदद करेगा, ठीक है, यानी कि उस प्रोजेक्ट को, गगनयान मिशन को लॉन्च करने में मदद करेगा। कौन सा लॉन्चिंग व्हीकल यूज कर रहे हैं हम?
G S L V mark three, ये एग्जाम में पूछा गया भी है, पूछा जाएगा भी। G S L V mark three ये भारत का सबसे पावरफुल रॉकेट लॉन्चिंग, अ, लॉन्चर है, ठीक है। ये बातें समझ में आ गई आपको। तो यहाँ पे इसे और ज्यादा एम्पावर करने के लिए उसमें बूस्टर इंजन लगेंगे। तो बूस्टर इंजन का तीन चरण होगा, तीन महत्वपूर्ण बूस्टर लगेंगे। तो बारी बारी से क्या सबका टेस्टिंग किया जा रहा है। तो टेस्टिंग में देखते हैं पहला S two hundred rocket booster, ये पूछेगा नहीं लेकिन आप समझिए कि यहाँ पे ये तीन पॉइंट ही फ्यूचर के पॉइंट है। उसे अगर राष्ट्रीय स्तर के एग्जाम में देखें तो ये पूछा जा सकता है, राज्य स्तर में इससे रिलेटेड बाकी फैक्ट पूछे जाएंगे जिसको मैं अभी बताऊंगा आपको, ठीक है। तो rocket booster S two hundred rocket booster है। उसके बाद देखते हैं ह्यूमन रेटेड जो है solid rocket booster S H S two hundred है, ये सेकंड बूस्टर जिसका हम दोनों का सक्सेसफुली टेस्टिंग कर चुके हैं। और आप देखना तीसरा है सी से स्टार्ट हो रहा है, सी ट्वेंटी फाइव जी, जो बेसिकली क्रायोजेनिक से रिलेटेड है, जो बहुत भारी मात्रा में थ्रस्ट जनरेट करता है, पावर जनरेट करता है, ठीक है। तो बस इतना समझिए कि तीन महत्वपूर्ण बातें इसमें, आ, तीन बूस्टर इसमें लगने वाले हैं जो आसानी से जो है गगनयान को लॉन्च करेंगे। अब यहाँ गगनयान से रिलेटेड कुछ बातें हम समझते हैं। गगनयान जो है वर्ष दो हज़ार बाईस के अंत में या दो हज़ार तेईस के प्रारंभ में इसे छोड़ा जाएगा और इससे रिलेटेड फैक्ट, ठीक है, कुछ फैक्ट देखिए। सबसे पहला फैक्ट यहाँ पे देखिए, कब छोड़ा गया जाएगा, दो हज़ार बाईस के एंड में और दो हज़ार तेईस में, ठीक है, दो हज़ार तेईस के प्रारंभ में। एक नहीं टोटल तीन मिशन होंगे, तीन मिशन होगा और तीन मिशन में देखिए, तीन मिशन में जो है दो जो होगा बिना मानव के होगा, तो अनमैंड होगा, यू एम लिख देता हूं, अनमैंड होगा। और तीसरा जो लिखेंगे, जो व-, तीसरा वाला जो पार्ट रहेगा वो होगा मैंड मिशन, ठीक है। तो मैंड मिशन जो है ये आपका तीसरा पार्ट रहेगा। अब यहाँ पे ये समझने वाली बात है, ये जो मैंड मिशन होगा इसमें देखेंगे टोटल तीन मेंबर, तीन एस्ट्रोनॉट जाएंगे, उसमें एक फीमेल है और दो जो है मेल है, ठीक है। इन तीनों एस्ट्रोनॉट की ट्रेनिंग कहाँ पे हुई थी, रूस में हुई थी, ठीक है। तो रूस की मदद से क्या है वहां पे, इसके पहले भी अगर देखते हैं कि जो राकेश शर्मा सर जब गए थे, है ना, तो वहां पे भी क्या है सोयुज टी इलेवन की मदद से वहां उनकी हेल्प ली गई थी, मतलब वहां पे रशिया ने ही मदद किया था, भारत को रूस बहुत मदद किया टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी में भी जब हम देखते हैं आ, बहुत सारा जो हेल्प लेना था उसमें रशिया की मदद थी, ये बातें याद रखें। अब जो है दूसरी बात, आ, तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे समझें गगनयान से रिलेटेड। तो गगनयान से रिलेटेड पार्ट आपका और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है व्योम मित्र। व्योम मित्र क्या है, हाफ ह्यूमनाइड है, इसरो के बनाया गया एक क्या है, आ, कहना चाहिए एक रोबोट है, है ना, अनमैन्ड है, मतलब मैन नहीं है, वो एक रोबोट है, ह्यूमनाइड है, जो बेसिकली उसमें क्या है ये देख रहे हैं व्योम मित्र, जो क्या है आंसर कर पाएगा, एक ह्यूमन रोबोट है कह सकते हैं। हाफ ह्यूमनाइड इसलिए कहते हैं उसका पैर वैर नहीं है, ठीक है, तो इसलिए याद रखना इसे हाफ ह्यूमनाइड कहा जाता है, व्योम मित्र। तो ये स्टार्टिंग के जो अनमैन्ड मिशन है ना, इसमें जो है इसे भेजा जाएगा। किसे भेजा जाएगा? व्योम मित्र को। उसके बाद उसके बॉडी में क्या क्या चेंजेस होते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बायोलॉजिकल चीजें भी इसमें जुड़ी हुई हैं, तो उसके बॉडी में क्या इम्प-, जो है चेंजेस होते हैं, जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर वायुमंडलीय दाब चेंज होता है तो क्या होता है, टेम्परेचर अचानक कम होता है तो क्या होता है, तो ये सब चीज़ें जो हैं, अ, इस पर ऑब्जर्व किया जाएगा। और उसके बाद जो है जो दो सफल मिशन के बाद तीसरी बार हम जो है तीन एस्ट्रोनॉट को भेजेंगे। ये बातें आप सभी को समझ में आ गई। अब जो है चौथा इंपॉर्टेंट पार्ट समझें। देखो हमारी जो, हमारा जो पृथ्वी है, मान लो सपोज ये क्या अर्थ है हमारा, ठीक है, अर्थ के जो हम बहुत ज्यादा हाइट पे नहीं भेज रहे हैं, इसे क्या है लो अर्थ ऑर्बिट पर भेजेंगे, एल ई ओ पर भेजेंगे, लो अर्थ ऑर्बिट पर भेजेंगे, जो बेसिकली क्या है करीब करीब जो है चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर ही होगा। चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर की हाइट पर हम इसे क्या है स्टैब्लिश करेंगे, ठीक। तो ये बातें आपको याद रखनी है, जो बेसिकली दो तीन बातें इंपॉर्टेंट है, कब छोड़ा जाएगा, कौन-कौन से मिशन होंगे, कितने कौन से मेंबर्स जाएंगे एस्ट्रोनॉट, कौन से देश सहयोगी देश है, ठीक है, व्योम मित्र क्या है आपका, कौन से हाइट पर छोड़े जाएंगे, ये सभी आपके प्रीलिम्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से या एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बातें थी आज के सेशन में, जो बेसिकली जो था अबाउट द गगनयान मिशन, ठीक है। I hope ये सभी बातें आप समझे होंगे। तो आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट वीक में कुछ और महत्वपूर्ण current affairs के साथ। Thank you so much, have a nice day.